नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं RAHUL KAUSHIK R.K. पे सभी का। दोस्तों, SEBI ने CNBC awaaz के TV reporter hemant ghai पे Front Running का चार्ज लगाया है और इसी की वजह से उनको मार्केट ट्रेडिंग से बैन किया गया। CNBC awaaz ने भी उनको जॉब से निकाल दिया गया। hemant ji CNBC awaaz में सुबह 7:20 का Stock 20-20 program को होस्ट किया करते थे और जो इन्वेस्टर CNBC awaaz को फॉलो करते हैं उनके बीच में ये प्रोग्राम काफ़ी पॉपुलर हुआ करता था। ऐसा क्या हो गया जो उन पर ऐसा एक्यूजन लाया गया? हर दिन Dhamaka होगा ऐसा कहने वाले YouTubers भी कुछ ऐसा ही कुछ Front Running का काम कर रहे हैं। क्या है Front Running? क्या आपको जो एडवाइस दिया जा रहा है वो आपके फ़ायदे के लिए नहीं मगर किसी और के फ़ायदे के लिए किया जा रहा है? पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा दोस्तों, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और जैसे मैंने पहले भी कहा है कि धोखा देने वाले वीडियो के एडवाइस से बच के रहिए। उससे पहले दोस्तों एक ऐड कर देता हूं, अगर आपका डीमैट अकाउंट अभी तक नहीं है तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके एंजल ब्रोकिंग का डीमैट अकाउंट खोल सकते हैं, जहां पर जीरो मेंटेनेंस चार्ज है और बीस रुपये मात्र ट्रेडिंग है और डिलीवरी फ्री है। क्या है Front Running? समझ लीजिए आप एक बहुत पॉपुलर चैनल, एक early morning stock advisory program की होस्ट हैं। हर दिन मार्केट ओपन होने से पहले लाखों लोग आपके एडवाइस को सुनते हैं और आपके एडवाइस के बेसिस पे अपना बाय या सेल का डिसीजन लेते हैं। ये टीवी चैनल हो सकता है या यूट्यूब हो सकता है। I am sure कि आपने ऐसे हजारों वीडियो या प्रोग्राम देखे होंगे जहां पर यह कहा जा रहा है कि कल कौन सा शेयर में आग लगेगी, कल कौन से शेयर डूबने वाला है। क्या ये इलीगल है? बिल्कुल नहीं। लेकिन अगर आपके बोले हुए एडवाइस को लोगों ने फॉलो किया, भारी नंबर्स में स्टॉक की बाइंग या सेलिंग सिर्फ आपके कहने पे हुई और आपने उसका फ़ायदा लूटने के लिए अपनी माँ, भाई, पिताजी या गर्लफ्रेंड या बीवी के डीमैट अकाउंट से इसी स्टॉक मूवमेंट का फ़ायदा उठाया, तो फिर ये इलीगल है। इसी को बोलते हैं Front Running, यानी आगे से खड़े होकर कुछ और बोलना और पीछे से उसका फ़ायदा लूट के निकल लेना। hemant जी के ऊपर भी ऐसा ही एक्यूजन हुआ है और ये कहा जा रहा है कि वो काफ़ी टाइम से ऐसा ऑपरेशन चला रहे थे, उनको इस वजह से लगभग 2.5 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। अब सवाल ये आता है, अगर ये इलीगल है और ये बात सबको पता है तो फिर hemant ghai जैसे जाने माने टीवी एंकर ये बात पता नहीं थी क्या, वो कैसे पकड़ में आएंगे? क्या उनको डर नहीं था? उनको डर था, लेकिन उससे ज़्यादा उनको अपने आप पे और देश के इन्वेस्टर और लीगल सिस्टम पे कॉन्फिडेंट था कि उनकी ये हरकत कोई पकड़ नहीं पाएगा। यहीं पे वो मार खा गए और पकड़े गए। अब कोर्ट डिसाइड करेगी कि वो इस गलती है या नहीं, लेकिन इस Front Running के एग्जाम्पल से बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सामने आती है। न्यू बेस्ड स्टॉक मूवमेंट, ये जो हर घर से स्टॉक एनालिसिस निकाल के आ रहा है इंडिया में, इसके पीछे क्या रीज़न है? स्टॉक का मूवमेंट पब्लिक परसेप्शन और न्यूज़ इवेंट से होता है। न्यूज़ बेस्ड मूवमेंट पे सबसे बड़ा इंडिकेटर है क्वार्टरली रिजल्ट, जो साल में 4 बार आता है, तब एक नॉर्मल मूवमेंट होता ही है। इसके अलावा कोई कंपनी ने कुछ एक्यूजन किया या कुछ डिफ़ॉल्ट किया या किसी ने उसको खरीद लिया, या तो ऐसा बहुत सारे इन्फॉर्मेशन और न्यूज़ रोज़ के रोज़ हफ्ते दर हफ्ते निकाल ही आते हैं। प्रॉब्लम तब होता है जब बात की खाल निकाल कर उसको एडवाइजरी का जमा पहनाया जाता है और उसके जरिए ज़बरदस्ती या तो लोगों में बुल मेंटेलिटी या बियर मेंटेलिटी लाने की कोशिश की जाती है। और उससे भी बड़ा इलीगल काम है कुछ भी इंसाइडर इंफॉर्मेशन मिलते ही उसको ऐसे लोगों तक पहुंचा देना जो पब्लिक को या ब्रोकरेज हाउस को पहले से ही इन्फॉर्म कर देती है, स्टॉक पे पहले से पोजीशन लेके रखती है और फिर खबर बाहर आने पर बाय या सेल करती है, यानी भीड़ की तरह इन्वेस्टर को एक डायरेक्शन में मूव करा के उनसे फ़ायदा निकाल लेना। हेमंत जी भी ऊपर इल्ज़ाम लगा है कि वो सुबह जिन स्टॉक पे एडवाइस दिया करते थे उनकी trading consultancy firm mass consultancy जो मेहसाना से है उन्हीं स्टॉक की पोजीशन लिया करती थी। उनकी माँ, भाई और बीवी के ट्रेडिंग अकाउंट के जरिए, यानी ये डमी अकाउंट थे जिन्होंने हेमंत जी ऑपरेट किया करते थे, जिनको firms mass consultancy Motilal Oswal financial services के जरिए रजिस्टर भी है। क्या ऐसा फंड कॉमन है? क्या ऐसा फ्रॉड कॉमन है? एक्सपर्ट के हिसाब से ऐसा मैनिपुलेशन एंड Front Running बहुत कॉमन हुआ करता था पहले भी, आज भी है। रिपोर्टर के लिए डील करने का तरीका अलग हुआ करता था। वो लोग इनसाइडर न्यूज़ को यूज़ करके स्टॉक पे डिमांड को पुश या बुल करते थे, फिर उनसे जो फ़ायदा दूसरी पार्टी को होता था उसको कैश लेके हिसाब बराबर करते थे, यानी नो पेपर ट्रेल। ऐसा बहुत सालों से हुआ है, बहुत लोगों ने इसी बारे में रिपोर्ट भी किया है। मैं ये नहीं कह रहा कि यूट्यूब स्पेस में भी ऐसा हो रहा है, लेकिन जब तक sebi का फुल रिपोर्ट इस मामले में नहीं आता, जब तक पता नहीं चलता इस छोटी मछली के पीछे और कितने मगरमच्छ छुपे हैं, कितने हजारों करोड़ के ऐसे ही कमीशन लिए हैं कौन से लोगों ने, तब तक एडवाइस के ऊपर थोड़ा बहुत डाउट तो रह ही जाएगा। लेकिन तब तक आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप अपना एनालिसिस खुद करिए, अंधे की तरह किसी की बातों में मत आइए। डिजिटल एज में सारे इन्फॉर्मेशन आपको ऑनलाइन मिलेगा, उन इन्फॉर्मेशन को आप यूज़ कीजिए और अपना डिसीजन खुद बनाइए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये आपको Front Running का पूरा वीडियो समझ में आया होगा। तो दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सभी को शेयर कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।